आपदा हमारे जीवन का हिस्सा बन चुती है भोकम एक ऐसी प्राक्रतिक आपदा है जो कुछ मिली सेकंड या मिंटों तक रहती है लेकिन जीवन और संपती का भारी लुक्सान कर जाती है कश्मीर, यूरेशियन और भारत्य टेक्टॉनिक प्लेट के बीच स्थित होने के कारण एक भोकम प्रवंट छेत्र है कश्मीर ने अपने अतीत में कई भोकम देखे है पंदरवी सदी से लेकर अब तक यहां तेरह गंभीर भोकम दर्च किये जा चुके है कश्मीर के लोग फजिर के नमाज अदा करके रोजमर्रा के कामों में लगने ही वाले थे कि अचाना 7.6 तेवरदा वाले वोकम ने पूरी घाटी में तबाही मचा दिया तबाही का आलम ये था कि राज्ज में एक लाख से ज़्यादा घर बरबाद हुए और हजारा लोगों की जान गए सबसे ज़्यादा नुकसान पुरी और तंधार में हुआ जहां पुरे गाओं के गाओं बरबाद हुए और सेकड़ों परिवार देखते ही देखते उजड़ गए ऐसे में कमज़दा लोगों की मदद के लिए जैसे परिष्टे उतर आए भारतिय सेना और भारतिय वायु सेना ने आवाम को बचाने के लिए दिन रात रिस्की ऑपरेशन चलाए दिन को दिन न समझा और न रात को राः यहां तक कि सरदिया और परफीले मौसम के लिए ब गरम कपड़े दिये दवाएं दी और नया आशियाना बसाने के लिए भरपूर मदद किया इनने हमारी धटवाडियों को हमारे गरूं से गेंती बेल्चा और चबर लेकर उनको नकाला और हमारे साथ उनकी कबरें खुदवाई उनको हमारे साथ गफन कुराया उस वक्त कौन था हमारे पास? कोई भी नहीं था, सब कुछ खत्म हो गया था, क्या था हमारे पास? ये फोजबाई को आवाज देते थे कोई चीज़ पानी सब तड़ रहे थे पानी के पीछे इननों नियुमारे साथ मदद किये, बहुत मदद किये हमें फोज में बहुत मदद की है तो यह तो काबली फखर की यह काबली फखर बात यह एक ऐसी चीज़ है जिसको ना बुलाया जाए